नमस्कार, आज हम इस डंडे से पिटाई नहीं करेंगे, हम आज मचली पकड़ेंगे, चलते हैं हमारे पास ये छोटा सा एक मचलीयों का तालाब है और मैं इसमें से एक मचली पकड़ने जा रहा हूँ अरे वाह, मेरे पास दो मचली आ गई, चलो मुझे एक मचली की जरूरत है, तो दूसरी को मैं तलाब में वापिस छोड़ देता हूँ अब ये जो मचली हमने पकड़ी है, इस मचली की अब हम कुंडली निकालेंगे इस पर एक नमबर लिखा है और यह नमबर है 27 अब हम इस मचली की कुंडली बनाएगे सबसे पहले क्या ये 27 नमबर प्राकृतिक संख्या है, हाँ यह एक प्राकृतिक संख्या है पूर्ण, क्या यह एक पूर्ण संख्या है, हाँ यह एक पूर्ण संख्या भी है सम, क्या यह एक संख्या है, नहीं यह एक संख्या नहीं है क्योंकि यह दो के पहाड में नहीं आती, इसलिए 27 एक संख्या नहीं है विशम, क्या यह 27 एक विशम संख्या है? हाँ, क्योंकि यह दो के पहाड़े में नहीं आती, इसलिए यह एक विशम संख्या है भाज्य, 27 यह 1, 3, 9 और 27 इन 4 पहाड़ों में आती है अर्धात, इसके दो से जादा गुननखंड है, इसलिए यह एक भाज्य संख्या है अभाज्य, क्योंकि हमने देखा कि 27 एक भाज्य संख्या है, तो यह अभाज्य नहीं हो सकती पुर्नाग, हाँ, 27 एक पुर्नाग भी है इस प्रकार हमने देखा कि हमने तलाब से एक मचली पकड़ी और फिर उसकी गनित के हिसाब से पुरी कुंडली निकाली कि यह सं है, या विशम है, भाज्य है, या अभाज्य है अब मुझे इस मचली की कोई जरूरत नहीं, इसलिए हम इसे वापिस तलाब में भेज देते हैं